जैसा कि आपको ज्ञात होगा, उत्तर प्रदेश में एक नया shiksha seva chayan aayog का गठन हो रहा था, जिसके माध्यम से सभी स्तर के शिक्षकों की भर्ती होना प्रस्तावित है। वो आयोग का गठन कागजों पर पूर्ण हो चुका है। मैं कागजों पर क्यों कह रहा हूं, आगे इसके बारे में बात करेंगे। अब इन सब के बाद से आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा कि यूपी टेट और सुपर टेट को लेकर के क्या कुछ हो सकता है, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मैं कागजों पर इसी वजह से कह रहा हूं क्योंकि अभी जो आ, कानून बनाने की पूरी प्रक्रिया थी कि पहले कैबिनेट से पास होगा, उसके बाद से विधेयक के तौर पर विधानसभा से पास होगा, उसके बाद से राज्यपाल के पास सिग्नेचर होने के लिए जाता है, वहां से सिग्नेचर होने के बाद से आ, जो सरकारी गजट होता है उसमें ये प्रकाशित होता है। यहाँ तक कार्य कंप्लीट हो चुका है। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार का जो सरकारी गजट है उसमें आप देख पा रहे होंगे इस जो आ, उत्तर प्रदेश shiksha seva chayan aayog अधिनियम 2023 है वो प्रकाशित हो चुका है 21 अगस्त 2023 को, यानी कि कागजों पर ये आयोग बनकर के तैयार हो चुका है। लेकिन अभी पूरी तरीके से तैयार इस वजह से नहीं हुआ है क्योंकि अभी इसके सदस्यों का चयन होना बाकी है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, एक इसमें अध्यक्ष होंगे और 12 इसमें सदस्य होंगे, ठीक है, उन सबका भी सिलेक्शन बाकी है। इस वजह से आगे की प्रक्रियाओं में थोड़ा विलंब देखने को आपको मिल सकता है। इसके बाद से जैसा कि आपको प्राथमिक शिक्षक भर्ती का इंतजार है, जिसे आप सुपर टेट के नाम से जानते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं चार में लिखा गया है उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित एवं प्रबंधकृत कोई विद्यालय, यानी कि उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा परिषद में जो भी विद्यालय है उसमें शिक्षकों की भर्ती भी यही आयोग करने वाला है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सदस्यों के बारे में बात की गई है, कितने सदस्य होंगे और कितने एक अध्यक्ष होगा। इसके साथ ही साथ आयोग के स्थापना के लिए जो इसका मुख्यालय है वो प्रयागराज में होने वाला है, ठीक है। और आयोग की संरचना में आप देख सकते हैं सभी का यहाँ पर जिक्र किया गया कि कितना इनका कार्यकाल होगा, कैसे क्या होगा, इनकी मिनिमम एलिजिबिलिटी क्या होगी, सदस्य की क्या होगी और उसके बाद से अध्यक्ष की क्या होगी, वो सब कुछ बातें इसमें मेंशन की गई हैं। कौन अभ्यर्थी अर्ह होगा, एलिजिबल होगा इस सब के लिए, इसके सब के बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया, ठीक है। उसके बाद से आयोग की शक्तियों एवं कर्तव्य में देखेंगे तो यहाँ पर देखिए इसका ग वाला पॉइंट देखिए, उत्तर प्रदेश अध्यापक पात्रता परीक्षा आयोजित करना और संचालित करना, यानी यूपी टेट का भी जिक्र यहाँ पर किया गया, ठीक है। और साथ ही साथ सुपर टेट का तो होगा ही होगा। ये जो आ, पूरा shiksha seva chayan aayog है, इसमें आपके भर्ती की क्या प्रक्रिया रहेगी ये नहीं बताया गया है। इसमें सिर्फ ये बताया गया है कि आयोग की शक्तियां होंगी कि वो अनुशंसा कर सकता है कि क्या इसके लिए प्रोसेस होगा, उसके बाद से मेरिट लिस्ट बनाने का काम यही होगा और मेरिट लिस्ट के बाद से जो अभ्यर्थी चयनित होंगे उनको राज्य सरकार को वो सौंप देगा और राज्य सरकार का जो अपना विभाग होगा वो अप्रूवल देने के बाद से उनको नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप ये नहीं कह सकते कि सुपर टेट के कितना परसेंट वेटेज रहेगा, यूपी टेट का मार्क्स जुड़ेगा या नहीं, एकेडमी के मार्क्स जुड़ेंगे या नहीं, ये सब इसमें चर्चा नहीं किया गया। ओवरऑल केवल ये बोला गया है कि आयोग के पास शक्तियाँ होंगी कि वह शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया क्या रहने वाली है वो डिसाइड कर सकता है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें आपको तभी क्लियर होंगी जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होगा सुपर टेट के बारे में कि टेट के मार्क्स जुड़ेंगे या नहीं, इंटरव्यू होगा या नहीं, क्योंकि यहाँ पर इस में देखेंगे आप तो इंटरव्यू का भी प्रावधान किया गया है। चूंकि ये आयोग जो है केवल प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती तो नहीं कर रहा है, यहाँ पर प्राथमिक से लेकर के उच्च प्राथमिक, उसके बाद से आप माध्यमिक और उच्च माध्यमिक सभी स्तर के शिक्षकों की भर्ती यही आयोग करने वाला है। उसके अलावा प्राथमिक प्राविधिक शिक्षकों की भर्ती भी यही करने वाला है। तो उन सब के लिए भी कहीं कहीं जहां जैसे पीजीटी मान लीजिए, वहां पर इंटरव्यू का प्रावधान हो सकता है। उसके बाद से प्राविधिक शिक्षा में भी जैसे टेक्निकल एजुकेशन में इंटरव्यू का प्रावधान हो सकता है, तो उन सब के लिए यहाँ पर इंटरव्यू हो सकता है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें तभी क्लियर हो पाएंगी जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन शिक्षक भर्ती के लिए जारी होगा। अब आते हैं आपके मेन पॉइंट पर कि यूपी टेट की परीक्षा के संदर्भ में, तो जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि जब ये आयोग के बारे में चर्चा चल रही थी जनवरी 2023 में, उस समय माननीय मुख्यमंत्री जी ने प्रमुखता के आधार पर यूपी टेट का आयोजन करने के लिए कहा था। लेकिन जब तक इसके अध्यक्ष और जब तक इसके सदस्य नहीं होंगे तब तक इसके संदर्भ में नोटिफिकेशन जारी हो पाना लगभग नामुमकिन कार्य है। तो जितना जल्दी ये राज्य सरकार दिखाएगी अध्यक्ष को और बाकी सदस्यों को चुनने में, उनको अपॉइंट करने में, उतना ही कार्रवाई तेज हो सकती है। अब हमारे पास अगर बात करें 2023 की, तो सितंबर मिड तक हम लोग आ चुके हैं। इसके बाद से अक्टूबर नवंबर दिसंबर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर तीन महीना उधर और आधा महीना ये मान लीजिए, मोटा मोटी आप मान लीजिए कि तीन से साढ़े तीन महीना बचा हुआ है 2023 समाप्त होने में। अगर इस समय भी नोटिफिकेशन जारी हो जाता है तो कम से कम तीन से चार महीना लगता है, पीएनपी को लगता था जब परीक्षा का आयोजन करना होता था, तीन से चार महीना, मतलब पूरा प्रोसेस स्टार्ट होकर के परीक्षा कंडक्ट कराने तक की मैं बात कर रहा हूँ, तीन से चार महीने। तो अभी से अगर भी नोटिफिकेशन जारी होता है तो भी आपका इस साल के अंत तक परीक्षा हो, हो पाना पॉसिबल होगा। लेकिन ये तभी पॉसिबल होगा जब इसके सभी सदस्य और अध्यक्ष का चुनाव हो जाएगा, जो कि अभी पेंडिंग है, अभी अध्यक्ष और सदस्यों का चुनाव नहीं हुआ है, ठीक है। तो इस वर्ष मुश्किल ही लग रहा है कि यूपी टेट का परीक्षा हो पाए। हालांकि अगर लास्ट तक जाते जाते ये नोटिफिकेशन जारी कर देंगे, जिसकी मोस्ट प्रोबेबल चांसेस हैं, क्योंकि अगले वर्ष 2024 में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं। पिछले वर्ष भी यूपी टेट की परीक्षा नहीं हो पाई थी और इस वर्ष भी देखते देखते ऐसे ही बीत जा रहा है, मतलब कि ए, ए, लगभग डेढ़ से पौने दो साल हो चुके हैं यूपी टेट की परीक्षा का आयोजन नहीं हुआ है। तो राज्य सरकार की भी ये आ, एक तरीके से प्रमुखता में होगा कि यूपी टेट की परीक्षा का आयोजन करा लिया जाए, ताकि एटलीस्ट शिक्षक भर्ती ना दें तो कम से कम एक यूपी टेट की परीक्षा तो दिखा सके कि हाँ हम शिक्षा के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं। इसके अलावा शिक्षक भर्ती की बात करें तो राज्य सरकार की अभी तक कोई भी मंशा नहीं है शिक्षक भर्ती को लेकर के। विधानसभा में दिए गए जवाब को देख लीजिए या फिर मीडिया में जब भी उनके द्वारा पूछा जाता है तो यही एक जवाब आता है कि पिछले पाँच से छः सालों में हमने एक लाख इतने पदों पर शिक्षकों की भर्ती की है, जो कि दो बड़े शिक्षक भर्ती के तौर पर किया गया है। इसके अलावा माध्यमिक में, उच्च माध्यमिक में जो भर्तियाँ की जाती हैं उनको काउंट किया जाता है, ठीक है। आगे के रोडमैप पर कभी भी बात नहीं किया जाता है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो अनुदेशकों को और शिक्षा मित्रों को मिला करके शिक्षक छात्र अनुपात हमेशा बराबर बताया जाता है। इसके अलावा कोर्ट केस के बारे में बताया जाता है कि पिछली भर्तियों के कुछ मामले कोर्ट में चल रहे हैं, जब तक वो निस्तारित नहीं होंगे तब तक भर्ती नहीं आएगी। ऐसे तमाम ऐसे एक तरीके से बहाने ही कह लीजिए, क्योंकि जब राज्य सरकार का खुद का आंकड़ा है कि इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद उन्होंने 2020 में ये हलफनामा दिया था सुप्रीम कोर्ट में, 2020 से तीन साल हो चुके हैं। तीन साल में अगर केवल रिटायरमेंट भी देखेंगे तो 10 से पंद्रह हज़ार हर वर्ष शिक्षक रिटायर होते हैं, तो लगभग चालीस से पैंतालीस हज़ार तो इधर खाली हो रहे हैं और पचास हज़ार उधर का खाली है। मोटा मोटी देखेंगे तो एक लाख तो ऐसे ही हाथों पर आप गिन सकते हैं कि पद खाली हैं। लेकिन यहाँ पर डिपेंड ये करेगा कि इच्छा शक्ति है या नहीं शिक्षक भर्ती देने के लिए, जो कि बहुत कम दिख रही है, क्योंकि 2024 का लोकसभा चुनाव भले ही है, लेकिन रोजगार पिछले दो तीन लोकसभा चुनाव आप देख लीजिए या फिर आप विधानसभा चुनाव देख लीजिए, क्या कभी रोजगार मुद्दा बन पाया है? बहुत कम चांसेस रहते हैं कि रोजगार के नाम पर वोट होगा। इस वजह से राज्य सरकारों को भी ये अब लगने लगा है कि रोजगार के मुद्दा पर जब वोट वोटिंग होती ही नहीं है तो फिर इसको मुद्दा बनाने का मतलब क्या है, ठीक है। लास्ट में हो सकता है कि आपको एक लालच दिखाया जाए कि यूपी टेट का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाए और एक बार बोला जाए कि जब हमारी सरकार बनेगी तो हम दोबारा इसके लिए बड़ी स्तर पर शिक्षक भर्ती करेंगे, ठीक है। ये सभी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन नोटिफिकेशन जब तक धरातल पर ना जाए तब तक आप नहीं मान सकते कि सुपर टेट की परीक्षा का आयोजन होगा ही होगा, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें अभी चल रही हैं उत्तर प्रदेश में। शिक्षक भर्ती को लेकर के अभी रास्ते कठिन दिख रहे हैं। हालांकि यहाँ पर मैं कोर्ट केस का भी जिक्र करना चाहूँगा। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, श्री इंदु भाल तिवारी जी के द्वारा एक याचिका दाखिल की गई है आरटी एक्ट के धारा 26 को आधार बनाते हुए। राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 का धारा 26 ये कहता है कि अगर किसी भी विद्यालय में या फिर किसी भी जिले में स्वीकृत पदों के 10% से ज़्यादा अगर पद खाली हैं तो फिर राज्य सरकार की जिम्मेदारी होगी कि वह उन पदों को भरे। अब बहुत सारे ऐसे मतलब जिले हैं जहां पर 10% से ज़्यादा पद खाली हैं और बहुत सारे ऐसे विद्यालय हैं जहां पर 10% से ज़्यादा पद खाली हैं। तो आरटी एक्ट तो ये निर्देशित जरूर कर रहा है राज्य सरकार को आप कि आपको शिक्षक भर्ती करना चाहिए, लेकिन यहाँ पर किया क्या जा रहा है कि शिक्षा मित्र जो कि आरटी एक्ट के हिसाब से वो टीचर के तौर पर काउंट नहीं हो सकते, क्योंकि वो टीचर के सभी मानकों को पूर्ण नहीं करते हैं। अगर आपने टेट क्वालिफाई नहीं किया है तो आप टीचर के तौर पर नहीं काउंट किए जा सकते, जबकि यहाँ पर अनुदेशकों को और शिक्षा मित्रों को भी काउंट किया जा रहा है। तो उन सबको मिला करके छात्र शिक्षक अनुपात बराबर बताया जा रहा है। तो अगर कोर्ट के द्वारा 26 जो आधार बनाया गया वहां पर कुछ पॉजिटिव रिस्पांस देखने को मिलता है तो निश्चित तौर पर राज्य सरकार बाध्य हो जाएगी एक बड़ी शिक्षक भर्ती करने के लिए, क्योंकि शिक्षक भर्ती के लिए पद तो खाली हैं, बस इच्छा शक्ति चाहिए होगा। तो ये सब कुछ है उत्तर प्रदेश में। उम्मीद करता हूं कि इस नया shiksha seva chayan aayog यूपी टेट और सुपर टेट को लेकर के सारी स्थिति आपकी स्पष्ट हो चुकी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।